हेलो दोस्तों, welcome back to PW GyanKosh. देखो, बांग्लादेश में तख्ता पलट हुए, अभी समय लगातार बीतता चला जा रहा है और वहीं पर वहां की जो इंटरिम गवर्नमेंट ऑपरेट हो रही है Muhammad Yunus के अंडर, आप देखते हो कि उनके द्वारा एक नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है कि बांग्लादेश में सब कुछ नॉर्मल है और इंडियन मीडिया या फिर जो भी मीडिया हाउसेस के द्वारा बांग्लादेश के इंटरनल इश्यूज को हाईलाइट कर रही हैं तो वो कंप्लीटली झूठी है या फिर ज्यादा एग्जेजरेट करके दिखाया जा रहा है। यहां पर आप देखो एग्जेजरेटेड हाईलाइटेड मैनर में दिखाया जा रहा है। बोला बांग्लादेश में सब कुछ नॉर्मल है और सबसे बड़ी बात तो ये कि वहां पर जो हिंदू माइनॉरिटीज है उनके साथ में जो भी प्रॉब्लम्स वहां पे क्रिएट हो रही है ना रेडिकल इस्लामिस्ट ग्रुप्स के द्वारा, उसको यहां पर Muhammad Yunus साहब बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं या फिर उसके बारे में बात ही नहीं कर रहे, बस सब कुछ नॉर्मल है। अब ये नॉर्मल केवल यहीं पे नहीं, इनसे केवल सवाल पूछा गया तभी जवाब नहीं दे रहे हैं। इनका जवाब देने का तरीका आप देखो, एक पूरा इकोसिस्टम काम कर रहा है। जैसे कि ब्लूमबर्ग करके एक न्यूज एजेंसी, उसने ये कहा कि बांग्लादेश में कैओटिक सिचुएशन हो रही है और एक तरीके से अभी के टाइम पे इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म को बहुत ज्यादा हवा मिल रही है बांग्लादेश में। अब आप देखते हो एक तरफ ये न्यूज आती है, इतने में ही बांग्ला आउटलुक करके बांग्लादेश का एक और न्यूज एजेंसी लोकल है ना, उसने टारगेट कर दिया कि भाई हमारे देश के अंदर सब नॉर्मल है और ये जो ब्लूमबर्ग का आर्टिकल है वो कहीं ना कहीं शेख हसीना के फॉल से खुश नहीं है, इस वजह से ये आर्टिकल्स इस तरीके से पब्लिश कर रहे हैं। अब आप देखो कि कितना गजब का एक इकोसिस्टम डेवलप हो गया कि एक तरफ तो बांग्लादेश के अंदर एक समय ऐसा था, आप खुद समझिए कि जिस टाइम पर शेख हसीना की सरकार थी तो अमेरिका जैसे कंट्रीज बैन लगाते थे, सैंक्शंस लगाते थे कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है यहां पर। वहीं पर आप अभी क्या देख रहे हो कि बांग्लादेश में एकदम से ह्यूमन राइट्स सब ठीक हो गया। अब वहां पर माइनॉरिटीज के साथ जो अत्याचार हो रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता यूएसए को, और जो बाइडन ने तो पूरा हाथ सिर पे रख रखा है। हाँ, आप देखिए इस फोटो में क्या देखा था हमने, इस फोटो में कि किस तरीके से गले लगा रखा है। अब बांग्लादेशियों को तो यूं लग रहा है कि ये गले लगा रखा है, बट एक्चुअल में गले लगना तो ये होता है कि दोनों चेहरे पर स्माइल हो, एकदम प्रॉपर मैनर में एक एफर्ट हो दोनों तरफ से अफेक्शन वाला। इधर कहां अफेक्शन दिख रहा है भाई, यूं तो यूं लग रहा है कि ले लिया एकदम गिरफ्त में, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार काम कर दिया। और बांग्लादेशी स्टूडेंट्स हैं वो इतने खुश हो रहे हैं। अब ये स्टूडेंट्स के नाम पर ही धब्बा हो रहा है वैसे रियल में देखा जाए तो, क्योंकि इन स्टूडेंट्स ने जो काम किया है वो आप इस तरीके से समझो कि जिस इंडिविजुअल ने, शेख मुजीबुर रहमान ने अपनी खुद के, आप कह सकते हैं एक लीडरशिप के अंदर 1971 में बांग्लादेश को लिबरेट कराया। अब ये जो स्टूडेंट है ना, जो अपने आप को स्टूडेंट बोल रहे हैं, ये इतने ज्यादा रेडिकलाइज्ड हैं कि ये पहली चीज तो शेख मुजीबुर रहमान का नाम, आवामी लीग का नाम ये खत्म करना चाहते हैं। इस चीज में इंटरिम गवर्नमेंट है वो सपोर्ट भी कर रही है।
दूसरी सबसे बड़ी बात क्या आ रही है कि यहां पर ये लोग जो काम कर रहे हैं, इन चीजों को आप ऑनलाइन अच्छे से देख भी सकते हो। मैं आपको अभी दो से तीन कमेंट्स दिखाता हूं कि बांग्लादेश में हालात क्या हो रहे हैं। यहां पर आप देखो, एक तो है अरीफुर रहमान, इनका यह कहना है कि मैं बांग्लादेशी हूं, बांग्लादेश में हालत इतनी गंदी हो गई है जो कभी इमेजिन भी नहीं की थी, और आज देखो कि बोला बिल्कुल फंक्शनलेस कंट्री हो गया है, बोला इतना बुरा तो हमने कभी सोचा भी नहीं था बांग्लादेश के लिए। सिमिलरली यहां पर शखावत हुसैन, इनके द्वारा यह कहा जाता है कि स्टूडेंट्स को ऑनलाइन रेडिकलाइज किया जा रहा है। अब आप इस चीज से समझ सकते हैं कि एक्चुअल में कितनी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, बट अगेन बांग्लादेश छुपाने में बहुत माहिर है, पर वही बात है कितने टाइम तक छुपाएगा। अरे भाई बांग्लादेश में दुर्गा पूजा को एक तरीके से इनडायरेक्टली बैन करने का काम हो रहा है। कैसे जी? दुर्गा पूजा के लिए पंडाल बना, पंडाल के अंदर आपने क्या किया, सिर काट करके गाय का सिर वहां पे फेंक दिया, जिससे कि वो पंडाल एकदम ही खराब हो जाए, पूजा लायक ही ना रहे। ये चीजें क्या हो रही है? मतलब ये हो रहा है कि एक तरफ तो शेख हसीना की जो सरकार थी, जो एक्चुअल में इलेक्शन के आधार पर आई थी, वो तो हो गई अनडेमोक्रेटिक मैनर में चलने वाली सरकार, और एक इस तरीके से तख्ता पलट करके जो सरकार बैठी है वो बन रही है डेमोक्रेसी के लिए एकदम सुप्रीम, है ना। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज क्या निकल के आ रही है कि कैसे हम बांग्लादेश में ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि भाई आप लोग वहां पर सुरक्षित हो। आपका मेरा मानना है यहाँ पे कि जो माइनॉरिटीज हैं, बांग्लादेश की जो इंटरिम गवर्नमेंट है मोहम्मद Yunus की, मोहम्मद Yunus की जो पूरी पैनल है ना, जो मिलकर के वो कैबिनेट टाइम जो मीटिंग बनी हुई है, उसमें एक इंडिविजुअल है जिसका नाम है महफूज आलम। महफूज आलम ये है भाई, ठीक है। क्लिंटन फाउंडेशन में साहब पहुंचते हैं, डोनाल्ड ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप क्या मतलब है, जो बाइडन का तो हाथ है ही ना सिर पे, तो क्लिंटन फाउंडेशन वही party, democratic party, democrat party, वहां पर ये पहुंचते हैं भाई। वहां पर जाकर के इनकी मीटिंग करवाई जाती है, किसके द्वारा, किसके साथ में, क्लिंटन साहब के साथ में, कि देखो ये लोग इतने शानदार हैं, इन्होंने किस तरीके से तख्ता पलट किया। अब वहां पर आप देखो कि ये इंडिविजुअल किस ऑर्गेनाइजेशन से एसोसिएटेड है। हिज्ब उत तहरीर नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बांग्लादेश में भी टेरर आउटफिट के तौर पे डिक्लेयर किया हुआ है, उसका ये बंदा है, और ये बंदा आप सरकार में बैठ करके और वहां पर काम कर रहा है। पर एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग क्या निकल के आ रही है वो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मोहम्मद Yunus किस पोस्ट पे बैठे हैं, है ना। हमने इतने पॉलिटिकल स्टैब्लिशमेंट, पॉलिटिकल सिस्टम को देख लिया, कहीं पर भी हमने क्या चीफ एडवाइजर की पोस्ट के बारे में पढ़ा है? आपने भी अपनी पॉलिटिकल साइंस का कुछ तो पढ़ा होगा अभी तक है, कभी तो पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स के बारे में सुना होगा। प्रेसिडेंट होते हैं, चांसलर होते हैं, ये चीफ एडवाइजर, चलो एडवाइजर हो तो किसको एडवाइस कर रहे हो भाई, आप ही तो कर रहे हो। और सबसे बड़ी चीज कि जहां की फैकल्टीज इतनी रेडिकल हो जाएं, जहां की प्रोफेसर लाइन इतनी रेडिकल हो जाए, जो आप इसमें देखो इस पर्टिकुलर ट्वीट के अंदर, ये नाम है पपिया नसरीन का, ये असिस्टेंट प्रोफेसर है। इनके द्वारा ये कहा जाता है कि हिंदुओं को रिलीजियस एक्टिविटीज करने का कोई अधिकार नहीं है और अगर ये लोग रिलीजियस एक्टिविटीज करें तो जो नोआखली के अंदर 1946 इंडियन इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन के टाइम पे हुआ था वैसा कुछ होगा जिसमें एक्सट्रीम लेवल तक जाके रेप करना, मर्डर करना। ये तो वहां के प्रोफेसर समझा रहे हैं अपने स्टूडेंट्स को। अब ऐसे लोग ऐसी सिचुएशन में कैसे स्टूडेंट बनेंगे, we can just imagine. Okay, अब आप देखो यहां पर कि सबसे बड़ी बात तो यह है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप वहां पर प्रेसिडेंट बन के आ गए हैं ना, तो देखने वाली बात है कि बांग्लादेश के क्या हालात होते हैं। और रही सही में अगर हम देखें तो बांग्लादेश से बहुत सारे इलीगल इंडिविजुअल्स हमारे देश में आ चुके हैं और अब उनको डिपोर्ट भी किया जा रहा है। नो डाउट ये चीज बिल्कुल ओपन नहीं की जा रही है गवर्नमेंट की तरफ से, बट ग्राउंड लेवल पे इस पे एग्जीक्यूशन कंटिन्यू चल रहा है। तो ये चीजें क्या शो करती हैं कि सबसे बड़ी बात तो ये कि Yunus खान को चाहिए थे छह साल, छह साल में ये क्या ढंग का काम करेंगे कि नहीं। आर्मी ने छह साल का टाइम देने की शुरुआत में बात बोल दी, अल्टीमेटली आर्मी ने अल्टीमेटम दे दिया, भाई अट्ठारह महीनों के अंदर इलेक्शन करवा देना साहब, अट्ठारह महीनों में अगर इलेक्शन करा दोगे तो ठीक है, नहीं फिर आर्मी टेक ओवर करेगी। मुझे तो देखो मैं पर्सनली बता रहा हूं ये डर लग रहा है, या फिर डर तो क्या बोले, ये एक एक्सपेक्टेशन से अब बन चुकी है कि जिस तरीके से मोहम्मद अली जिन्ना की डेथ हुई थी पाकिस्तान में, तब से आर्मी ने अपना चंगुल जो पकड़ा था ना, एकदम जो एकदम ग्रैब ग्रिप बनाई थी, एग्जैक्टली वही ग्रिप अब बांग्लादेशी आर्मी भी एक बार फिर से बना लेगी। नो डाउट बांग्लादेश की हिस्ट्री है मिलिट्री रिजीम की, बट देखने वाली बात यह है कि ये चीजें शो करती हैं कि एक्चुअल में बांग्लादेश दिखा क्या रहा है और सच्चाई क्या है जो कि दुनिया के सामने आ रही है धीरे धीरे। तो ये मेन पॉइंट था। इसके अलावा ऑनलाइन देखा जाए तो अभी आपको पता है कि यूएसए का पूरा सपोर्ट है बांग्लादेश को इस टाइम पे। वही शेख हसीना जी वाली बात, एक गोरा आया था सेंट मार्टिन करके जो आइलैंड है वो मांग रहा था, है ना। तो वहां पर आप देखो कि यूएसए का एक फॉर्मर ऑफिसर है, नाम आप देखो जॉन डैनिलोविक। इस डैनिलोविक का क्या काम है आप ये देखो कि कोई भी इंडिविजुअल अगर कोई भी इंडिविजुअल ऑफिशियल रैंक की बात मैं कर रहा हूं, अगर बांग्लादेश के अगेंस्ट में स्टेटमेंट देता है ट्विटर पे तो ये भाई साहब जंप करके जल्दी से जवाब देंगे। और वहां पर बांग्लादेश की सच्चाई को छुपाने के लिए अगर कोई कमेंट कर रहा है, जैसे यहां पर आप देखो सोहनूर रहमान कि वॉइस ऑफ बांग्लादेशी हिंदूज ये प्रोपेगेंडा चला रखा है इस तरीके से, तो इस बात को इस बंदे ने झट से सपोर्ट कर दिया। तो ये देखो कितना गजब का एक डीप स्टेट का पार्ट हमें दिखाई देता है। कुल मिलाकर के पॉइंट क्या निकल के आ रहा है कि चीजों को छुपाने की पूरी भरसक कोशिशें की जा रही है, पर सबसे बड़ी बात क्या है कि वहां पर शेख हसीना के टाइम से जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस के आधार पर जो फ्रीडम ऑफ प्रेस है ना, उसके चलते कुछ ना कुछ चीजें रिवील होती चली जा रही है। बांग्लादेश के लोग अभी मतलब तीन चार महीनों में बहुत बुरे तरीके से ऊब चुके हैं और रही सही कसर और पूरी हो जाएगी। और इस चीज का एविडेंस मैं आपके सामने लेकर के आया हूं। यहां पर ईस्ट एशिया फोरम है, राइट, उसका मैंने मैंने जस्ट गूगल किया कि भाई बांग्लादेश की इकोनॉमी का क्या हाल हो रहा है भाई। इतने में पता क्या पड़ता है कि 2008 के ग्लोबल फाइनेंशियल Crisis के बाद में बांग्लादेश की इकोनॉमी 6 से 8% के लगभग ग्रो कर रही थी। अब पिछले तीन महीनों के अंदर इतना बुरा हाल हो गया है कि बांग्लादेश की इकोनॉमी 6% से डिक्लाइन कर रही है और इस साल भी श्रिंक करेगी, आने वाले साल भी बर्बाद होगी। यह है भैया नया बांग्लादेश। ठीक है, अब देखो इसका सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में दे देना है। बिम्स्टेक में कौन कौन से कंट्रीज हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियोस के साथ और मिलेंगे तब। ठीक है, thank you very much for watching this video.